इसराइल हमास जंग से पुरा मिडिली इस्ट जल रहा है अपने हमलों से इसराइल ने गाजा में तबाही मचा दी है इसके साथ हमास के लड़ाके भी हर फ्रंट पर इसराइली सेना का मुकाबला कर रहे हैं इस बीच इसराइल ने इरान में मौजूद हमास चीफ को धेर किया एक मिसाइल हमले के जरिये हमास चीफ हानिया को मारा गिया हमास चीफ की मौत से खलबली है और कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं लेकिन अब एक नई जानकारी सामने आई है जिसने सब के होश उड़ा दिये है इस्राइल की खूफिया एजेंसी मुसाद ने इरान के खूफिया एजेंस के साथ मिलकर इस हमले को अंजाम दिया रिपोर्ट के मुताबिक मुसाद और CIA ने हानिया की लोकेशन दी The Telegraph की एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि इस हत्याकांड में बम का इस्तमाल हुआ है The Telegraph की एक रिपोर्ट में बताया गया मुसाद ने इरानी सुरक्षा एजेंटों को एक इमारत में तीन अलग-अलग कमरों में विस्फोटक लगाने के लिए काम पर रखा था जहां हानिया ठहरा हुआ था इरानी एजेंट ने तहरान में स्थेद इसलामी रेवोलिशनरी गार्ट कॉर्प यानी आई आर जीसी के गेस्ट हाउस के तीन कमरों में बम रखे हानिया अकसर यहां ठहरता था इसके बाद यह सब ही इरान से चले गए और रात करीब दो बजे रिमोट के जरीए बम में धमाका कर दिया गया आई आर जीसी ने दर टेलीग्राफ को बताया कि मोसाद ने अनसार अलमहदी सुरक्षाई काई के एजेंटों को काम पर रखा था इस केस में जाच करने पर उन्हें दो अन्य कमरों में विस्फोटक उपकरण भी मिले थे एजेंटों को चोरी छिपपे घूमते हुए देखा गया और वे मिनिटों के भीतर कई कमरों में घुसे और निकले टेलिग्राफ को IRGC के अधिकारियों ने बताया कि हानिया को मारने की मूल योजना तब बनाई गए थी जब वे इरान के पुर्वर आश्रपती इब्राहिम रैसी के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए गए थे तब इमारत के अंदर भीड़ जादा थी जिसके चलते ओपरेशन के सफल होने की संभावना नहीं थी इस वज़े से ओपरेशन को रद्द कर दिया गया था हमास चीफ की मौत के लिए इरान सीधे तोर पर इसराइल को जिम्मेदार मान रहा है इरान के सुप्रिम लीडर आयातुला खामिनेई ने मौत का बदला लेने की कसम खाई है इस केस में इरान पर भी शक की सुई जा रही है हानिया तहरान के जिस गेस्ट हाउस में ठहरा था उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी इरानी सेना के पास थी